हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिटफाट होंगे और जबरदस्त तैयारी कर रहे होंगे नीट के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की। मैं आपको एक चीज याद दिलाना चाहूंगा कि आप जिस भी इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे होंगे, चाहे वो ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, आप देख रहे होंगे कि NEET Physics में स्पेशली वो चैप्टर वन टू या बहुत ज्यादा तो तीसरे चैप्टर पे होंगे, मेरे ख्याल से तीसरे पर भी नहीं होंगे। अगर आप इस स्पीड से चलेंगे तो क्या मल्टीपल रिवीजन आप कर पाएंगे? क्योंकि उनके जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं बड़े-बड़े या जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, उनके कुछ अपने एक एजेंडा है जिसके तहत आपको पढ़ाते रहते हैं वो। अगर आप तेजी से फिजिक्स को करना चाहते हैं, NEET Physics को, तो मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूं, 21 दिन के अंदर ही आपको ट्रेमेंडस बेनिफिट इसका नजर आ जाएगा। जिन बच्चों की फिजिक्स ठीक ठाक नहीं है या अच्छी नहीं है, जीरो टू हीरो की मैं बात कर रहा हूं, आपको कुछ भी नहीं आती फिजिक्स, थोड़ा बहुत पढ़ा है, ट्वेल्थ पास आउट है, आप फिर भी इन चीजों को फॉलो करेंगे तो जबरदस्त परफॉर्मेंस करेंगे और ग्रेट स्पीड के साथ। तो मैं यहां दो बातें कर रहा हूं, एक तो आपको फिजिक्स ज्यादा नहीं आ रही है, आपको लगता है न्यूमेरिकल कैसे बनेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि फिजिक्स समझ में आने के बाद न्यूमेरिकल बनने लगे और स्पीड ऐसी हो कि आप पूरी फिजिक्स इलेवन ट्वेल्थ की जल्दी से जल्दी खत्म कर लें और मल्टीपल रिवीजन कर दें, क्योंकि देखिए नीट में Selection का पूरा खेल आपके रिवीजन पर है। आप 10 बार रिवीजन करने का टारगेट लेके चलें, उससे ज्यादा कर ले तो और अच्छी बात है। आप जो पढ़ाई करते हैं उसमें ऑब्वियस सी बात है आप करते भी हैं, बायो बहुत पढ़ते हैं आप, और इसमें कोई बुराई भी नहीं है क्योंकि बायो 50% पेपर तो बायो को आना है। लेकिन डिसएडवांटेज कहां हो जाता है कि कई बच्चे ये भूल ही जाते हैं कि उनके पास फिजिक्स और केमिस्ट्री भी है। ये डिसबैलेंस जब होता है तो अगर आपके बायो में 360 में 360 आ भी गए तो भी Selection की कोई गारंटी नहीं है, और Selection मिल भी गया तो अच्छी रैंक कहां मिलेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। इस बार कई बच्चों के साथ ऐसा हुआ है कि बायो में 360 में 360 उनके आए हैं, एम्स दिल्ली नहीं पहुंच पाए। सोचिए, बायो में पूरा सारा सही सही, लेकिन एम्स दिल्ली पहुंचने से भारी मात्रा में चूक गए क्योंकि उनके मार्क्स उतने नहीं बन पाए। तो अगर आप बैलेंसिंग अप्रोच लेके चलेंगे कि आपको बायो के साथ आपको फिजिक्स भी पढ़नी है, तो आप देखेंगे कि शानदार परफॉर्मेंस ऑटोमेटिक आ जाएगी। अब ये कैसे करना है इसके बारे में मैं राय दे रहा हूं, बिल्कुल गाइडेंस दे रहा हूं, आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। मेरे साथ समझिए बातों को और केवल डेढ़ घंटे, केवल 1.30 आवर्स आप डेली दीजिए मेरे को, और देखिए कैसे 21 दिन में बात पलट जाती है। 21 दिन के अंदर ही बात कर रहा हूं। अगर मैं मान लूं कि 10 से 12 घंटे की पढ़ाई आप दिन में करते हैं तो 3 घंटे की फिजिक्स तो आप पढ़ते ही होंगे, ऐसा मैं मान सकता हूं, रफ फिगर, उससे ज्यादा भी हो सकता पढ़ते हो, और नहीं पढ़ते तो पढ़ना चाहिए, नहीं बैलेंसिंग नहीं हो पाएगी। 3 घंटे में 1.5 घंटे मुझे दे दीजिए आप, और देखिए कितनी स्पीडी तरीके से मैं आपका काम बना देता हूं। तो यही बात करने के लिए मैं आपको लेके आया हूं। देखिए आपको थंबनेल भी दिख रहा है कि कछुए की चाल छोड़ो, नीट में Selection पक्का कर लो। 21 डेज का मैं चैलेंज की बात कर रहा हूं, क्योंकि क्या होगा कि धीरे धीरे पढ़ेंगे, बहुत ज्यादा zero chapter, one chapter, two chapter और उसमें महीनों निकल जाएंगे तो बात नहीं बनेगी। आप मेरे साथ आइए, 21 दिन का चैलेंज लीजिए शॉर्ट एंड डिटेल वीडियो के तहत। क्या नाम देता हूं मैं? शॉर्ट एंड डिटेल्ड वीडियो, यानी पूरा सिलेबस मैं कवर करूंगा और आपको कम से कम समय में आपका काम बनेगा। मैं आपको पहले ले चलता हूं कि जहां पर प्लेलिस्ट बनी है, फिर मैं आपको दिखाऊंगा। मैं आपको एक अंदाजा दे देता हूं, चलिए यहीं पर, कि अभी अगर 21 दिन की बात की जाए तो मान लीजिए मैं चैप्टर नंबर 0 लिखता हूं, यहां पर बेटा देखिएगा, जिसे आप बेसिक मैथ, बेसिक मैथमेटिक्स कहते हैं, जो नीट के लिए चाहिए। तो मैं बेसिक, बेसिक मैथ्स कर देता हूं। इसको मैं, मैंने आपके लिए कवर किया है दो लेक्चर्स के अंदर। चैप्टर 1 की बात कर लें अगर हम लोग, जो कि है units and dimension, units and dimension, इसको मैंने आपके लिए पूरे सिलेबस की बात कर रहा हूं, इससे बाहर से कुछ नहीं आएगा आपको, इससे बाहर से पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। फुल सिलेबस कवर्ड और बहुत ही शॉर्ट टाइम में और डिटेल्ड स्थिति में। चैप्टर 2 की मैं बात करूं तो ये बन जाएगा आपका वेक्टर्स। वेक्टर्स मैंने कवर कर दिया है आपके लिए दो वीडियोस के अंदर, देखिए। फिर बात करते हैं chapter number 3, motion in one dimension, motion in one dimension लिख देता हूं, और इसको मैंने कवर किया है 3 पार्ट के अंदर, पूरा सिलेबस कवर है, इसके बाहर से कुछ नहीं आएगा आपका नीट के अंदर, सब कुछ आपको कवर मिलेगा। फिर मोशन इन ए प्लेन या two dimension, motion in two dimension, देखिए कितना आसानी से आप इसको कर लेंगे, देखते जाइए। 2 और चैप्टर 5 की बात करता हूं, NLM, Newton's law of motion, इसको मैंने कवर किया है 5 पार्ट्स में, डिटेल वीडियो है। और उसके बाद वर्क एनर्जी चैप्टर 6 भी लिख लेता हूं, जिसमें work energy and power, energy बेटा एंड पावर, एंड पावर, इसको मैं कवर कर रहा हूं 3 लेक्चर्स के अंदर। अब देखिए इन लेक्चर्स को एड अप कर लीजिए आप, 3 2 5 2 7 3 10, 10 2 12 और 3 15 5 20, ये देखिए 20 डेज ही वक्त हुआ। 20 दिन के अंदर बेटा देखिए कमाल देखिए, 20 दिन के अंदर जीरो को भी काउंट कर लें तो आपने 7 चैप्टर्स कवर कर लिए, 7 चैप्टर्स। और टोटल चैप्टर्स कितने पढ़ने हैं मेरे अकॉर्डिंग जो मैं बना के दूंगा वो 31 चैप्टर्स हैं जो 11 12 दोनों को कवर कर रहे होंगे। अगर आप 20 दिन के अंदर 6 चैप्टर कवर कर रहे हैं तो 31 चैप्टर कितने दिन में कवर करेंगे आप देख लीजिए, 5 गुना कर लीजिए मोटे तौर पर। 5 गुने का मतलब 100 डेज, 100 डेज का मतलब 3.5 महीना। तो 3.5-4 महीने में बेटा आपकी पूरी फिजिक्स खत्म हो जाएगी और फुल सिलेबस के साथ इसके बाहर से एक क्वेश्चन नहीं आएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि ये पूरा सिलेबस कवर्ड है। तो आप कछुए की स्पीड ना पकड़िए। और मैं एक चीज और आपको ध्यान दिला दूं कि जिनको फिजिक्स नहीं भी आती है, मैं जीरो टू हीरो की बात कर रहा हूं कि आपको फिजिक्स नहीं आती, कोई टेंशन की बात नहीं, इतनी सरल भाषा में फिजिक्स पढ़ाई गई है। अगर मैं दिखाता हूं, देखिए चैनल पर किस तरह से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका आप यूज करके बहुत शॉर्ट टाइम में बहुत तगड़ा कॉन्फिडेंस गेन कर सकते हैं। आइए चलते हैं स्क्रीन पर। <laughs> तो बेटा यहां पर हम लोग स्क्रीन पर आ गए हैं, आप देख रहे होंगे। और यहां पर देखिए Arvind at the rate Arvind academy NEET channel के नाम से स्पेशली डिजाइंड वीडियो है नीट के लिए, स्पेशली डिजाइंड वीडियो। कोई भी मैंने ट्वेल्थ नहीं लगाया, कोई भी मैंने जेई नहीं लगाया, स्पेशली आपके लिए। लेकिन टू द पॉइंट टारगेट पे हिट करना है अपने को। तो at the rate Arvind academy NEET को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये देखिए मैंने आपके लिए शुरुआत की है बेसिक मैथमेटिक्स से, आप देख पा रहे होंगे दो वीडियोस इसके अंदर हैं। फिर ये देखिए नीट का चैप्टर नंबर वन है यूनिट्स एंड मेजरमेंट, इसमें तीन वीडियो दिख रहे हैं। इस तरीके से देखिए चैप्टर टू की बात करें जिसे वेक्टर्स बोल रहे हैं, इसके अंदर दो वीडियो हैं, आप देख पा रहे होंगे। और बातें करें तो चैप्टर तीन मोशन इन वन डायमेंशन, तीन वीडियो इसके अंदर, दो video chapter number four motion in two dimension. आगे बात करूं तो आपको मिल जाता है न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, जिसमें पांच वीडियो, सब कुछ कवर्ड मिलेगा आपको। और मैंने इसमें टाइम स्टैम्प भी लगा दिया है, जिससे आप जब पढ़ाई करें, देखिए मैं आपको दिखाता भी हूं कोई वीडियो चला के, मैं ये यही खोल लेता हूं उसको, मेरे ख्याल से शायद खुल जाएगा आराम से, प्ले होगा कि नहीं, हो गया।
हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और अपने नीट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की ज़बरदस्त तैयारी कर रहे होंगे।
अब यहां पर देखिए, यहां पर आपको सारे टाइम स्टैम्प भी दिख रहे हैं, यानी कि आप पूरी चीज पकड़ सकते हैं जो भी टॉपिक पर जहां जाना चाहें, तो पूरी इस चीज को आप कवर कर सकते हैं शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में, फुल कवरेज के साथ।
नीट में सपोर्ट करने के लिए कि फिजिक्स में आपको आसानी से बातें समझ में आए, मैं डिटेल्ड वीडियो की सीरीज चला रहा हूँ। इसमें हम लोग पहुंच गए चैप्टर नंबर फाइव पर, जो कि है न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन या लॉज ऑफ मोशन कहते हैं।
तो मेरे मेरे को ये आपकी मदद करने में खुशी हो रही है कि आप इसको तेजी से कवर करें और अपना जबरदस्त काम बनाएं।
तो इस बारे में इस इस चैप्टर को मैंने पांच भागों में डिवाइड किया है। एक एक करके सारे वीडियोस पांच वीडियो आपके पास आ जाएंगे। मेरा विश्वास है कि अगर वीडियो को आप स्पीड तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं चैप्टर।
यही नहीं, और देखिए अब यहां पर देखिए मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल में ले आया हूं जो मैंने Arvind Academy NEET के नाम से बनाया है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको देने वाला हूं।
तो चैप्टर फाइव है laws of motion, full chapter schedule, पांच पार्ट है।
डिस्क्रिप्शन में इस लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए Arvind academy Telegram channel.
पहला पार्ट आज हम लोग करने वाले हैं part one, source, Newton's law of motion and impulse.
Arvind academy NEET को तो सब्सक्राइब करेंगे, यूट्यूब को, टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर लीजिए।
ये तीन चार चीजें हम लोग आज करेंगे। कई बच्चे ऐसा कहते हैं कि सर जो यहाँ आप लिखते हैं ना एनोटेशंस के साथ आपको अगर पीडीएफ मिल जाए तो बड़ी सहूलियत होगी पढ़ाई में, तो उसका भी बंदोबस्त है।
यहां पर देखिए मैं आपको वीडियो का लिंक भेज देता हूं और उसके अंदर इसका प्रेजेंटेशन पीडीएफ, ये पीडीएफ होती है जो मैंने आपको पढ़ाया है, और उस पीडीएफ को आप लेकर उससे फास्ट रिवीजन कर सकते हैं या आप सेल्फ नोट्स बना सकते हैं।
आप क्या करें, Arvind Academy टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। यहाँ पर इसका पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा तो आपको पीडीएफ मिलता जाएगा और पढ़ाई में सहूलियत होगी।
मैं एक चीज और आपको याद दिलाता हूं, मैं आता हूं अपने पावर पॉइंट वाले प्रेजेंटेशन में, फिर दिखाता हूं।
साथ साथ अरविंद एकेडमी ऐप भी आता है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो क्लिक करके डाउनलोड कर लें, स्टोर सेक्शन में चेक करें, कई ऐसे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे।
यहां पर देखिए सारे आप देख पा रहे होंगे इस तरह से वीडियो, देखिए सारे वीडियोस आपको दिख रहे होंगे। ये देखिए वीडियो पड़े हुए हैं, जैसे पार्ट टू, ये पार्ट टू बाई फाइव का मतलब होता है टोटल पांच पार्ट हैं इसके अंदर और ये पार्ट नंबर टू है।
मटेरियल आपको मिल जाएंगे जो नीट में आपकी काफी मदद कर सकते तो एक बार जरूर चेकआउट कीजिए।
देखिए इसके पहले पार्ट वन बाई फाइव है, यानी पांच पार्ट इस चैप्टर के आएंगे।
चलिए आज के टॉपिक पर आते हैं और शुरू करते हैं लॉज ऑफ मोशन।
ये पहला पार्ट है, ये देखिए दूसरा पार्ट है पांच चैप्टर की, इसलिए तीसरा है।
देखिए, आप ये जानते हैं कि कोई भी बॉडी अगर रुकी हुई है तो वो रुकी हुई रहती है जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, या कोई बॉडी अगर चल रही है यूनिफॉर्म मोशन में, स्ट्रेट लाइन में चल रही है, तो भी वो अपना अपने को रोक नहीं सकती।
ऐसे ही करते करते ये लास्ट पार्ट इसका फ्रिक्शन हो जाएगा। तो यहां पर इसका लिंक और नीचे देखिए तो आपको दिखाई पड़ रहा है इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, अपने पास रख लीजिए। मैं उस, आपको बताता हूं कि इससे आप क्या कर सकते हैं। अब बेटा देखिए क्या होता है ना कि जो नोट्स बनाने की बात की जाती है, जिसे मैं बोलता हूं सेल्फ नोट्स, अगर आप सीरियस हैं डॉक्टर बनने के लिए, नीट में सिलेक्शन लेने के लिए, तो नोट्स तो आपको अपने हाथ से लिखने चाहिए।
एक।
जो मेरी पीडीएफ है वो आपको हेल्प कर देती है आपके सेल्फ नोट्स बनाने में। सेल्फ नोट्स बनाने में कभी भी ये गलती मत कीजिएगा कि किसी मैडम के दिए हुए नोट्स, किसी सर के दिए हुए नोट्स से ही आप पढ़ लें, आपको उतना फायदा नहीं होगा। जिसके नोट्स रहते हैं उसी को ट्रेमेंडस फायदा मिलता है। तो आप ध्यान रखिए, आलस मत कीजिए और ढीला ढाला रवैया मत रखिए, क्योंकि जब आप एनसीईआरटी के हिसाब से 97 चैप्टर्स को एक दिन के अंदर देने जाएंगे ना नीट का एग्जाम तीन घंटे के अंदर, तो 97 चैप्टर्स दिमाग में डाल नहीं पाएंगे। डाल तभी पाएंगे जब आपके बनाए गए नोट्स होंगे जो आपको फटाफट मल्टीपल रिवीजन करा देंगे। आप एक दिन के अंदर ही 97 चैप्टर्स का रिवीजन तभी कर पाएंगे, अदरवाइज इट इज इम्पॉसिबल। तो आपके नोट्स खुद के बने होने चाहिए, उसके लिए जो टीचर नोट्स आपको दे रहा है वो सपोर्टिव मटेरियल होगा। तो ध्यान रखिए इस बात का, आप नोट्स बनाइए और जो मैंने तरीका बताया उसको 21 डेज आप फॉलो कीजिए। आपने देखा कि 21 डेज फॉलो करने पर आपके फिजिक्स के बेटा सिक्स चैप्टर आप कंप्लीट कर लेते हैं, छह चैप्टर। सोचिए कितनी तूफानी तरीका है, कितनी तूफानी रफ्तार है। और केवल यही नहीं बेटा, इसके बाहर से कुछ नहीं पढ़ना आपको। प्रैक्टिस के लिए कितने भी क्वेश्चन लगाएं, लेकिन इसके बाहर से कुछ नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि ये पूरा सिलेबस कवर्ड है। ये आसान भाषा में फिजिक्स है, डिटेल्ड फिजिक्स है। तो आप Arvind Academy NEET चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं इसका लिंक दे रहा हूं वीडियोस का, जो भी, अ, प्लेलिस्ट में है, क्लिक करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि सर मैंने ये 21 दिन का जो चैलेंज लिया था, आज मैंने ये दो वीडियो कंप्लीट कर लिए हैं और मेरा कॉन्फिडेंस लेवल इस जगह से इस जगह पहुंच गया। तो मुझे आपका कमेंट का वेट रहेगा। तुरंत वीडियो देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you very much. कछुए की चाल छोड़िए, स्टाइलिश चाल चलिए, स्मार्ट स्टडी कीजिए और तेजी से आगे बढ़िए। गॉड ब्लेस यू। उम्मीद करता हूं कि इस साल आप सेलेक्ट हो जाएंगे नीट में। Good bye, best of luck.